आगर प्रोजैक्टाइल मोशन थ्कारओं और करेंगे इस से पहले हम देखेंगे कि वाइट गफ्रोजैक्टाइल प्रोजैक्टाइल क्या होती है प्रजाटाइल आप कह सकते हैं एनिफिंग विच इस गिवन निशल पूश एनिट मूज अंडर दी एक्शन ओफ इस इनर्शिया एंड फोर्स ऑफ ग्रैविटी मैंने यहां से एक फुटबॉल था इसको किक अफ किया तो यह अब मूव कर रहा है सिर्फ अपने इनर्शिया क इसको आगे की तरफ लेकिव के जा रही है जबके क्रेशन फोर्स निचे की तरफ न एकक्शन ओफ एसीनर्शिया अपने इनर्शिया की वाईसे मोय मैंने तो किक करके छोड़ दिया पॉंग मेरा पीछे आ गया है अब तो मेरा पॉंग इसके सार नहीं जा रहा है अब ये खुद बाखुद मूव कर रहा है अंडर दी एक्षण ओफ इस इनर्शिया जो आप रहा हम इसको मोशन दे दी थी निशनी फोर्स अप्लाई करके इसक की दरफ ट्रेट कर रही है जबके इनर्शियल फोर्स इसे उपर की दरफ लेके जाना चाहरी है तो किसी भी बॉड़ी को जिसको हम कहते हैं कि हम इससे इनिशन पूछ देकर छोड़ दिया है अब मूव करें अंडर दी एक्षण ओफ इस इनर्शिया एंड ग्रैवटी इस एस प्रजेक्टा इल रिपास मारकर ये अमारकत वैसे प्लेप आदेता हूं तो यह भी जैड़ेटल क्यों आएगा फुट बॉल है आपने इसको कई कर दी आ वह भी प्रजेक्ट लागा एगा क्रिकट बॉल थाफ ने उसको बैड से लीड कर दिए अब वह भी परॉजेक् हम इसको इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं तो डिमेंशनल मोशन ओफ आप बॉड़ी इसके बॉड़ी अचंड़ दिफ इस इनर्टी कर साथ और एकार्ट इस आपटेशिक mettre चंड़े, चंड़े इस बॉड़ी अनर्टी जाओट, चंड़े, न्याओ बॉड़ी और इस न चरख, प्रोजेक्टाइल मोशन इसको हम प्रोजेक्टाइल मोशन कह रहें अब इसके cases हैं कुछ discuss कर लेती हैं case number one है when an object is thrown from a certain height इसका पहला case है जब किसी प्रोजेक्टाइल को जब किसी बॉड़ी को एक certain height से प्रोजेक्ट कर दिया जाता है तो अब हमने देखने है कि वो x direction में कितना distance cover करता है y direction में कितना distance cover करता है left this is the height and it is represented by y यह वो certain height थी जहां बर आपका object पड़ा हुआ है यह object पड़ा हुआ है हमने क्या किया यहां से इसे initially push कर दिया initially horizontally थो कर दिया initially push कर दिते है horizontally आप यह move कर रहा है move करता हुआ इसे यहां पर आके हिट करेगा इस जगा पर अगर हम observe करें कि यहां पर क्या हुआ हुआ है इस जगा पर force of gravity नीचे की तरफ इसकी निस्बत ज्यादा act कर रही है और इस side पर क्यूंके horizontal force यहां पर जो act कर रही थी वो तो सिरफ इससे initial push देने के लिए थी आप वो छोड़ दिया हमने वो force act नहीं कर रही अब इस तरफ horizontal direction में कोई force act नहीं कर रही अगर net force act नहीं कर रही तो according to neutral second law F is equal to MA net force 0 act कर रही है तो MA की product 0 के बराबर है या तो mass equal to 0 है या acceleration equal to 0 है mass तो 0 हो नहीं सकता acceleration 0 है acceleration 0 दो वज़ास हो सकता है या क्या होगा कि इसकी विलासी जो है वो 0 है या यह हो सकता है कि विलासी में chain नहीं आ रहा वो constant है यहीं वज़ा हो सकती है तो during projectile motion horizontal component of the velocity जो X-AC की दरफ है वो क्या रहती है constant रहती है जो आपने initially दे दी वही रहनी है उसने chain होना क्योंकि next forward direction में कोई net force act नहीं कर रही होगी net force act नहीं कर रही होगी horizontal velocity along the axis रहेगी constant रहेगी लेकिन यह क्योंकि body continuously नीचे की तरफ आ रहा है इसका distance अर्ष से कम हो रहा है तो इसके उपर force of gravity बढ़ती जाएगी तो इसकी vertical जो velocity है वो change होती जाएगी और वो vary कर रही है with respect to suppression between the earth and the object अब इसने यहां पर आके hit करना है जब यहां पर आके hit किया तो इसने origin से point of projection जो इसके point of projection के बिलकुल नीचे जो origin है यहां से लेके यहां तक जो इसका distance है वो horizontal distance cover by the body है और वो find किया जा सकता है S is equal to V into T formula होता है हमारे पर इसने के लिए तो S horizontal distance cover by the body है और V यह वो speed है यह वो velocity है जिससे वो horizontally move कर रहा है और मैंने कहा during projectile motion this horizontal velocity of the projectile does not change तो VX into T यह horizontal component of the अब vertical distance कैसे find करेंगे यहां से थ्रोग कर दी आपने निशने विलासी along Y-axis आपने वो तो D नहीं है उसको वो तो rest में था आपने उसको initially थ्रोग किया है horizontally थ्रोग किया है तो initial velocity along Y-axis वो क्या है जीरो है हमने उपर की तरफ ने इसको थ्रोग किया अब उपर से निशे की तरफ आ रहा है तो acceleration किसकी वहाशे होगा gravity की वहाशे होगा हमने डिसल मुलूम करना है जो vertically वो discover कर रहा है तो formula हम जानते है we know that S is equal to VIT plus half AT square यहां से S की जगा पर मैं Y लिख देता हूँ initial velocity है along Y-axis into T plus half acceleration gravity की वहाशे है into T square initial velocity along Y-axis वो 0 है 0 into T plus half GT square is equal to half GT square यह vertical distance cover by the projectile है जो उसने vertically move करते हुए cover किया था